चलिए, जहिन दोस्तों, मेरा नाम तुशार है, CGPSC Knowledge of KC YouTube पे आप सभी का स्वागयात है, आज MCQ सेशन में हम लोग खास कर रहे हैं, सब इंस्पेक्टर और टीचर के सिलेबस को पकड़ते हैं, जिसमें परिया वरण और कम्प्यूटर, इससे रिलेटेड हम लोग question answer करने वा हो रहा है, environment को, computer studies का, तो आपकी तैयारी को और अच्छा बनाने के लिए हम लोगे वीडियो लेकर आ रहे हैं, इसके तरिक्त, CGPSC भी आपका काम आ जाएगा, वे आपको कुछ एक्जाम होते हैं, उसको भी यह सारे topic जो है, cover up करते हैं, तो वीडियो को like कर दीजेगा, share कर दीजेगा, चलिए, question answer में पढ़ते हैं, तो जैसे पहला question आप लोगों के सामने आ रहा है, शुरुवात में हम लोगों ने computer को रखा है, फिर बाद में परियावरण है, और easy से लेकर difficult level तक के सारे question आपको देखने को मिलेंगे, तो ऐसे मत समझिएगा, कि बस हो गया, easy easy द रहता है, यह सारे आपके क्या होते है, operating system होते है, तो Windows क्या रहेगा, आपका operating system रहेगा, इसमें एक चीज़ बड़ा खतरनाक होने वाला है, आप Google का नाम सुने होंगे, Google Chrome, अगर computer चलाते होंगे, तो Google Chrome वैसे तो search engine है, बड़ Google Chrome का OX flash करके, एक आया है, जो आपको देखन ले कॉल से computer बना था, उसका नाम पूछ रहा है, option में हमारे पास परम है, इसके लावा सुपर है, सिधार्थ है और गोतम है, अगर computer की बात करेगा, तो परम को मत लगाईएगा, वो सुपर computer हो जाता है, पहले computer का नाम आपको सिधार्थ नाम देखने को मिलेगा, बच्पन का नाम था, कमिट करके बताएंगे, ओके, चलिए, नेक्स्ट आते है, विश्व computer साक्षर्ता दिवस कब मनाया जाता है, अभी आहली में आएगा, अभी आया नहीं है, आने की संभावना है, मतलब आगे आएगा, 15 दिसंबर, 17 जनवरी, 7 जुलाई, 2 दिसंबर, क बढ़िएगा, computer साक्षर्ता दिवस कब मनाया जाएगा, 2 दिसंबर को मनाया जाता है, हर सार, next बढ़िएगा, computer की पहली PD में किसका इस्तमाल किया जाता, जैसे computer की generation की बात करेंगे न, तो एक first generation हमारी रही है, इसके अलावा फिर second generation आई, third generation आई, fourth आई, और अभी चल रह रहते हैं, vacuum tubes रहते थे, फिर आपको second में देखने को मिलेगा, transistor, फिर धीरे-धीरे integrated circuits आना सुरू होते हैं, फिर microprocessor आने सुरू होते हैं, तो अलग-अलग generation में आपको अलग-अलग देखने में मिलते हैं, चलिए, next is related है, दूसरी PD में computer में क्या इस्तमाल किया जाने लग आपको बताना देखो, input device, output device, इसका particular हम लोगों एक video डाल के रखा है, computer virus का video डाल के रखा है, बहुत सारा computer से related हम लोगों ने वीडियो डाला है, आप चैनल बेक बर सर्च करेंगा, हमारे तो आपको videos के section में दिख जाएगा, latest ही है, मतलब पिछले एक महिने के अंदर अंदर बहुत सारी videos हमारी आई है, computer से related, उसको देख सकते हैं, इसी में आपको बताना है output device कौन सा है, generally output device क्या होते हैं, ऐसे device जो data को represent करते हैं, मानों के तरफ, मतलब computer जो data हम लोगों तक भेजना चाहता है, प्रदर्शित करना चाहता है वो, तो इसमें अगर output device की बात करेंगे, तो correct answer क्या हैगा, projector आएगा, जैसे अभी हम लोग कर रहे हैं, हम लोग एक थोड़ा सा कोशिस कर रहे हैं आप लोगों को, एक projector के जैसे image शो करने की जहां पर आप लोगों को answer दिख रहा है, एक तरफ मैं खड़ा हूँ, normally hall वगरे में, या meeting वगरे में, projector का प्रयोग किया जाता है, movie वगरे अगर आप लोग गया होगे, तो वहाँ पर आपको दिखेगा, जो movie हम लोग देखते, generally वो projector में दिखती है, तो ये output device है, जो image को, projector किसे चीज़ों को present, project कर स keyboard जिसमें हम लोग देखते है, alpha numerical पूरा keyboard का मैंने detail डाना है, mouse जिससे arrow हम लोग control करते हैं, microphone जिससे मेरी हवाज आप लोगों तक record होके जा रही है, आपके कान में जो पहुच रहा है, वो speaker या headphone के माद्धे में चोगा, मैं जिसमें record कर रहा हूँ, microphone लगा है, मेरे just नीचे पर लगा हुआ है, अभी साद आप लोगों को नीचे गा, चलिए, next बढ़ते हैं, प्रस्ने क्या है, input device कौन सा ये बताइए, option में monitor, projector, printer और scanner, जब generally बात की जाती monitor, जैसे अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, मेरे just नीच में एक monitor है, ये output device है, projector, अभी हम लोग सकते हैं, कहीं hard copy, इसके ठोस रख सकते हैं, soft copy output device है, printer की बात करेंगे, printer हमेशा hard copy देता है, printer क्या करता है, आपका page print करता है, जबकि scanner क्या होता है, document को scan करने का काम करता है, ये input device है, इसमें paper, text या images को हम लोग क्या करते हैं, scan करते हैं, और उसकी soft copy बनाते हैं, computer में, scanner क्या हो जाएगा हमारा input device, चलिए, next question के तरफ, image file format कौन सा है, generally computer में file format भी पूछ सकता है, image के लिए, जैसे photos रहती हैं, उसमें अलग-अलग format रहता है, वो कौन सा है, तो जैसे अगर बात करेंगे image format की, .jpg आपको दिखेगा, .jpg दिखेगा, इसके अलावा png होता है, इस तरी लिया गया है, इसको आप सुधार लिजेगा, jpg, jpg image format है, mp3 आपका होता है, audio के लिए, ध्यान रखिएगा इस चीज को, audio के लिए रहेगा, mp3 format, video के लिए रहता है, mp4 format, और jpg किसके लिए, image के लिए है, next question के तरफ बढ़िएगा, binary number system, computer के अगर हम लोग बात करेंगे तो binary number system में कितना होता है, binary होता है, number system में hexa होता है, octal decimal system होता है, बहुत सारे प्रकार रहते हैं, जनरली binary system में यदि बात करेंगे, दो प्रकार के अंक होते हैं, एक आपका होगा 0 और दूसरा होगा 1, जो भी computer की language रहती है, coding रहती है, वो 010101 में ही आपको देखने को मिल हो सकता है, 10B, 11B, 12B, अगर आप लोग थोड़ा बहुत या computer में पढ़े होगे, यह binary coding आपको चिखाई गई होगी, इसमें particular जैसे आपका 2 है या 20 है, इसको binary में किस प्रकार से लिखते हैं, यह बताया जाता है, चलिए, next बढ़ते है, computer का दिमाग किसे कहा जाता है, अगर बोलेंगे, computer का मस्तिस्क क्या है, इसके बारे बताईए, option में है, ROM, CPU, RAM या CD drive, तो correct answer क्या हैगा, CPU, Central Processing Unit, इसी को कहा जाता है, computer का मस्तिस्क, next question के दर बढ़ते हैं, computer किस भासा को समझता है, computer के बारे में आएंगे, जैसे अफी मैं आप लोग उसे बात कर रहा हूँ, आप लोग हिंदी भासा समझता होगे, तो मेरी वीडियो को अच्छे से देखोगे, अगर नहीं समझता तो फिर मुझको एक ऐसा symbolic भासा यूज़ करना पड़ेगा, या फिर 36 गडिये में बोलना पड़ेगा, आइदर English में बोलना पड़ेगा, किसी तरीकी से जिसमें समझ सके, कम्प्यूटर कौन सी भासा समझता, जब ये बात आती है, तो ऐसा निक कम्प्यूटर को अंग्रेजी समझ में आती है, ये कम्प्यूटर को हिंदी समझ में आती है, कम्प्यूटर की ये बात करेंगे, कम्प्यूटर को समझ में आती, machine language, ओके ध्यान रखेगा इस ची कई लोगों ने DVD देखा नहीं होगा, पुराने जमाने में जो बच्चे होंगे, जो ऐसे movie देखते होंगे, कैसे disc type काता था, चप्टा-चप्टा, है ना, जिसमें CD player, DVD player रहता था, वो वाला, DVD हमेशाच ने data को store कर लेता है, hard drive भी कर सकता है, roam भी कर सकता है, RAM जो होता है, वो आपको क्या देखने को मिलेगा, कम data या कम समय के लिए data store करता है, जैसे हम लोग बोलते हैं, phone में कितना RAM है, कितना ROM है, जो ROM होता है, जैसे आप मान के चलिए phone के सबसे समझा जेता हूँ, जैसे आपके पास है 6 बटा 64 GB का phone, या फिर आपके पास है 8 बटा 128 GB का phone, तो 8 GB क्य computer को या mobile को वो तेजी से काम करने में सहता करता है, बट यह जो 64 और 128 होता है, इसमें हमारा data store होता है, जैसे आपके mobile में कोई photo store है, तो यहाँ पे रहेगी, आपको application खोले हैं, वो side में चल रहा है, तो वो कहाँ पर चलेगा, आपका RAM में store रहता है, तो RAM क्या करता है, कुछ समय के लिए data store करता है, ताकि computer जो है fast काम कर सके, और इसमें जैसे ही बिजली जाएगी, आपका storage जो है, वो खतम हो जाएगा, मतलब जो भी उसमे store है, वो निपड़ जाता है, ओके चलिए, next question के तरफ बढ़ते हैं, Google क्या है, इसके बारे में बढ़ाई है, जनरली search engine, browser, य YouTube एक अलग platform हो जाएगा, Facebook एक अलग platform हो जाएगा, जो social networking site होगी, इस प्रकार से प्रश्नों पोचे जाते हैं, Google क्या है, Gmail क्या है, यह सारी चीज़े, तो Google क्या रहेगा आपके पास, एक search engine है, याप रखिएगा, new IT act में भी आई बोला गया, Google को जब बोला गया, कि आप social media में आते हो, आपको यह यह follow करना Google गोला, मैं social media में कहां आता हूँ, मैं तो एक search engine हो, ओके, चलिए, next आते हैं, इन में से कौन सा एक search engine नहीं है, आपको बताना search engine इन में से कौन सा नहीं, search engine क्या होता है, तो search engine मान के चलिए, जैसे आप लोगों को कोई data search करना है, आप में स कुछते हैं, जो search engine है, इसके अलावा भी, जिसमें भी आप खोजी सकते हैं, उसको बोला जाएगा search engine, option है Google, Bing, Yahoo, Wikipedia, कौन सा नहीं है, तो Google एक search engine है, Google वाला आपका company हो जाएगी, parent company, Alphabet, Alphabet का हो जाएगा, Bing जो है Microsoft का search engine है, Microsoft company, जो computers में साते, Windows वाले, वहाँ पर आपको Wikipedia से निकालते हैं, तो एक प्रकार का encyclopedia होता है, जहां से हम लोग इसको search कर सकते हैं, और निकाल सकते हैं, search engine नहीं है, ध्यान रखिएगा, उसके अंदर वही चीज़े को दिखाएगा, जो उसमें मौझूद है, next बढ़ी है का question में, document को save करने के लिए, कौन से command का प्रियो और X अगर आप दबाते हो, तो होता है cut, इसके अलावा control और V दबाते हो, तो होता है paste, ऐसे बहुत सारे option है, अगर आप control के साथ backspace दबाओगे, तो याद रखना, आप जैसे word लिखे हो, पूरा-पूरा सब्द हटेगा, जैसे किया लिखा यह पूरा हट जाएगा, अगर control के साथ दबाते हो, control के साथ delete दबाओगे, तो जो भी cursor के पहले सब्द है, यह बाद वाला, वो आपका पूरा-पूरा delete हो जागर, normally delete या backspace दबाते है, तो एक एक लेटर होता है, यह पूरा word निप्टाने के लिए काम आता है, तो इस प्रकार से बहुत सारे command भी पूछे जाते हैं, next बढ़िएगा, MS Word क्या है, इसके बारे में आपको बताना है, what is MS Word, system software है, utility software है, input device है, application software है, तो जब MS Word की बात आएगी, तो यह एक application software है, particular application है, जिसका प्रयोग हम लोग करते है, document बनाने हो, तो MS Word क्या हो जाएगा, application, system की साथ नहीं आता, अलग से लेना है, next बढ़ते हैं हम लोग, इन में से कौन सा hardware नहीं है, यह बताना है, hardware नहीं है, अब hardware और software में यदि बात की जाए, तो hardware ऐसी चीज़े होती, जिनको हम लोग computer में छू सकते हैं, समाने तोर पर समझने के लिए, software क्या होते हैं, प्रोग्राम होते हैं, जिनको हम लोग छू है, mouse भी एक hardware है, Excel, MS Excel क्या है, यह आपका software है, MS Excel के अंतर गताता है, spreadsheet बनाने के लिए काम आता है, spreadsheet अगर बोले तो थोड़ा बहुत जैसे आपको चार्ट वगरे बनाना है, billing वगरे करना है, वो आपका Excel में मदद करता है, चलिए, next आईएगा, dot matrix क्या है, इसके बारे में है, इसको भी हम लोगों ने हमारे वीडियो में cover up किया है, क्या चीज़ है, dot matrix, printer, scanner, projector या फिर mouse, तो dot matrix की जब भी बात आती है, तो dot matrix क्या है, आपका याद रखेगा, printer का एक प्रकार है, type of a printer is called dot matrix, एक प्रकार का printer है, जो अपने dot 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 करके वसब्दों को या अक्षरों को ज printer, अलग-अलग प्रकार की printer, जिसमें पूरा cover up है, impact, non-impact है, इसके अलावा कौन सा printer, आपका thermal printer होता है, इस सारी चीज़े cover up है, वो वाले वीडियो आप देख सकते हैं, हम लोग कोशिज करेंगे कि comment में डाल दे, otherwise आप channel में search करेंगे, आपको मिल जाएगा, चलिए, next आत रहता है, main आपका processor रहेगा, जिसको हम लोग दोलेगे, computer का must disk, CPU गोल देंगे, इसके अलावा RAM, ROM, hard disk, सारी चीज़े यहीं लगी रहती है, अब अगर मान के चलिए, data अदान प्रदान करना है, motherboard में, तो कैसे पहुँचेगा, तो इसके लिए क्या रहता है, तो याद रखे computer भासा के बारे में बात करेंगे, तो वEGyatic लोग कौन सी भासा प्रोग्रामिंग करते हैं, कौन सी computer भासा है, याद रखेगा, fortran, fortran वEGyantic computer भासा है, next आते हैं, computer में किसी सब्द की लंबाई किस में मापते हैं, जैसे कोई letter लिखा है, उसका size मापना है, तो किस में माप जाता है bit में, यहना bit से छोटी होती nible, nible के बाद आती bit, bit के बाद आती byte, byte के बाद आपको देखने को मिलेगा kilobyte, फिर megabyte, फिर gigabyte पर terabyte, जैसे आज की रिट में हम लोग बात करते हैं न, gb, तो gb क्या है, gigabyte बोलते हैं हम लोग है, इतना gb memory है, पर byte से भी छोटा होता है bit, bit इकाई में आपा जाता है, next आईएगा, www का पूरा नाम क्या है, जब भी network चलता है, हम लोग computer में चलाते हैं, तो www के बाद धिम से ही चलता है, www का full form क्या होता है, worldwide web, ओके, इसके आविशकारक का नाम जो है, अगर आप चाहें तो comment करके बता सकते हैं, किसी ने इसको ख youtube.com slash clearcgpc, हमारे youtube channel का आपको देखने को मिलेगा, क्या है, एक प्रकार का protocol है, वैसी आपको भी website खोलेंगे, आपका ऐसी देखने को मिलेगा, बताइए, http का full form क्या होता है, जो सुरुवात में लगा रहता है, तो http का full form होता है, hypertext transfer protocol, याद रखेगा, hypertext transfer protocol, एक और का full form आप comment कर सकते है, html, html का full form क्या होता है, computer से related है, इसके बारे में भी आप बता सकते है, चलिए, next आते है, tally, tally के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, tally का उपयोग किस के लिए किया जाता है, networking के लिए, संचार के लिए, accounting के लिए, publication के लिए, जंदली अगर आप t accounting, accounting software है, जिसका प्रियोग हम लोग करते है, accounts में, okay, तो commerce वाले टैली को पढ़ते है, next पढ़ते हम लोग, अब question आ रहा है, इन में से कौन सा conservation, ozone, परशन, रक्षण के लिए, समर्पित, अंतराश्टी पहला समझ होता था, परियावरण के पूरे question रहेंगे, जिनको computer तक त अगर बात आएगी, पहले सम्मेलन की जो आपका ओजोन परत से जुड़ा है, तो उसका नाम आएगा वियना, वियना के बारे में यदि बात करेंगे, तो ओजोन conservation के लिए समर्पित पहला अंतराश्टी समझ होता था, इसका उद्देश सी क्या था, ओजोन परत पर मानवी काई इद्दी के प्रभाव का उलोकन करना, अनुसंधान करना और सूचना का आधान-प्रदान करना, और उन गतिविदियों के खिलभ इधाई और प्रशासिनी कुपायों को अपनाने के लिए जीनिसर जो है आपका ओजोन पर प्रतिकुल प्रभाव परता है, मीनिंग क्य है पहले पूरा study करेंगे आपस में जो भी लोग जुड़े है विए ना conversation से सारे देश आपस में जो भी उनके पस research किस प्रकार से कौन सी चीजे जो है इसमें problem करती है हम लोगों को कैसे पता चलेगा कौन से पदार्थ ओजोन परत के आपका जो संचरण है उसके लिए जो है दाई है उन सारे पदार्थों के उपर अगर आप research करते हो आजू बाजू दे दो इसके अलावा जैसे हम लोगों को पढ़िएगा समुद्री मलवा समुद्र में बसने वाले जीवों के लिए बहुत हानी कारक हो सकता है इनके चलते सील और अन्य समुद्री इस्तंधारी विशेश रूप से जोखिम में है ये बड़े पैमाने पर अवैद रूप से या प्रतिकूल मौसम की वज़ा से फेग दिये गए प्लास्टिक के बने और पकड़े जाने के लिए जाल उलज जाते हैं सील तथा अन्य स्तंधारी अकसर इनमें उलज जाते हैं ये कौन सी घटना उपर दिये गए अनुच्छेद में वर्णित है मतलब बता रहे हैं कि हमारे द्वारा जो समुद्र में कचड़ा फिका जाता है हम लोग दो समुद्र में कचड़ा फिकते हैं वो कई बार समुद्र के जीवधारियों के लिए हानिका रख हो जाता है खास कर जो भी सीलिय समुद्र के अंदर इस्तंधारी जीव है वो उन कचड़ों में फस जाते हैं और अगर खराब मोसम रहा तो उनकी वहाँ पर फसने की वज़ा से मृत्ति हो जाते हैं उलजने की वज़ा से इस घटना को आप क्या बोलेंगे अब इसमें क्या है जीवधारी फस जाते है और उनकी मृत्ति हो जाते है तो इसको घोष्ट फिसिंग बोला जाता है नेक्स्ट आईएगा परियावरण से जुड़ा हुआ कुस्चिन है ब्लैक कर्बन ब्लैक कर्बन के बारे में आपको बताना है कि कौन से स्टेट्मेंट सही है पहला स्टेट्मेंट आता है यह एक गैसी पदार्थ है जो जिवाश में इंधन और बायो गया मास के अपूर दहन के परिणवाम सरूप होता है मान के चली आप लकडी जलाते हैं और या कोई आप बायो मास चला रहे हैं जिसके कारण से अगर वो पूरा नहीं जला तो एक गैसी पदार्थ होता है जो आपको देखने को मिलेगा यह कम समय में वातावरण में रहता है और जलवायू परिवरतन में योगदान देता है यह पृधिवी की सता पर के अलबीडो को कम करता है जिससे थापमान में वृध्दी होती है आपको बताना इसमें से कौन से स्टेटमेंट जो है सही है ऊप्शन है केवल दो एक तीन दो तीन या एक दो तीन correct answer के यदि बात करेंगे हम लोग तो correct answer के आएगा option C केवल दो और तिन statement सही है क्योंकि black carbon जो है आपका gas नहीं है कण है छोटे छोटे चोटे जो कण होते हैं न पी एम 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 वन आप लोगों ने से सुना होगा वो सारे आपको देखने को भिलेगी तो एक कण है जिवाश्म इंधन के अधूरे देहन से जो आता है इसके अलावा बाकी चीज़ों के अगर बात करेंगे हम लोग तो कम समय के लिए वातावरण में रहता है वायू परिवरतन में योगदान देता है जल वायू परिवरतन में प्रवास के दोरान वेल के दोरा छोड़ेगे अपसिस्ट समागरी को संदर्भित करता है इसके अलावा या समुदरी पारिशितिक तंत्रे के लिए अत्यतिक फाइदे मंद है इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है केवल एक केवल दो एक और दो दो ना तो एक ना तो दो अगर सी स्टेटमेंट की बात करेंगे तो इसके स्टेट में हम लोगों को क्या देखने को मिलेगा यह दोनों स्टेटमेंट गलत है क्योंकि सी स्टेटमेंट क्या है तो एक पतली ग्रे ब्राउन शीट है जो मृत जीवित कार्बनिक पदारसो द्वारा बनाई जाती है, यह कीचर तब बनता है, जब सेवाल गर्ब मौसम में पोसक तत्वों से भरे होते हैं, यह गर्ब मौसम ग्लोबल वर्मिंग के कारण होता है, अता कथन एक सही नहीं है, मतलब वेल मचली के द्वारा छोड़े गया चीजों से कोई संबंद नहीं है, जो मरे हुए जीव रहते हैं उनके कारण यह बनता है, इसके अलावा यह परियावरण के लिए पारिशिदिक तंत्रे के लिए बिल्कुल फायदेमंद नहीं है, बलकि इससे गंदेगी फैलती है और जीवों की मृत्ती होती है, तो पहला स्टेटमेंट भी गलत है, दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है, कई लोगों ने वेल मचली द्वारा छोड़ेगे, अपसे समागरी की जब बात आती है, तो याद रखना, आप लोग जो भी पर्फ्यूम लगाते हैं तो पर्फ्यूम में आपको देखने को मिलेगा, ज आर्सेनिक प्रदूशन के संबन में कौन सा कथन सही है, पहला है आर्सेनिक में कोई गंध या स्वाद नहीं होता है, आर्सेनिक एक कार्सिनोजेनिक इसेंट है, आर्सेनिक भारत की नदियों में पाया जाने वाला सबसे आम भारी धातु प्रदूशक है, बताइए कौन सा statement सही है केवल एक एक और दो दो और तीन एक दो तीन correct answer क्या आएगा जी option भी आएगा पहला और दूसरा statement जो है सही है पर भारी धात्यों की बात आती है तो भारी धात्यों में आपको arsenic नहीं देखने को मिलेगा भारी अब आपको क्या मिलेगा लोहा तो समार्न लिए तोर भारत के नदियों में लोहा देखेंगे ज्यादा दर दौरूर पे बागी बाहरी बात करेंगे तो कोई गंधया स्वाध स्वाद नहीं होता अर्सेनिक में बहुत होता है घ्लती से आरसेनिक अगर आपके सरीद में घुज गया तो भगवान को प्यारे हो जाएंगे आप ध्यान रखिए गर इस चीज को चलिए नेक्स्ट आते हैं निम्न में से कौन सा डिस्पोजेबल प्लास्टिक बैक पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला भारती राज्य था और अब उसने पैकेज मिल्रल वाटर बोटलों का भी उप्योग पर प्रतिबंध लगा दिया है जो हमारे यहां आता है ने 10 रुपे 20 रुपे वाला पानी की बोटल वैसे तो बात की गी थी कि 1 जूलाई से पूरा प्लास्टिक बैन होने वाला है एक जूलाई 2022 से कितने जगा प्लास्टिक बैन हुआ बताईएगा हम लोगों ने करिंट में वीडियो कवर अप किया था अब बताईएगा आपके शेत्र में हुआ क्या पन्नी बगरे बंद हुई क्या यह जो सारे पाइप वगरे मिलने से फ्रूटी बगरे की यह बंद इसके अलावर डिस्पोजेबल प्लास्टिक बैग जो है उन पर भे पूरा प्रतिबंध आप नहीं खरीदोगे नहीं बेज सकते हैं सा कौन सराज्य है सिक्किम मडिपूर असम या रोनाशल प्रदेश करेक्ट आंसर क्या आगा सिक्किम तो सिक्किम परियटन बोर्ड ने 2022 2022 में ही जो है इस चीज़ को कर लिया है शुरुवात में ही अताहा आंसर क्या होगा हमारा ए सही होगा चलिए नेक्स्ट बढ़िएगा निम्ले लिखित में से किस संगठन ने हाली में भारत में अपनी तरह का पहला जिला इस तरी जलवायू भेद्यता मुलकांक या सुचक मुल्यंकन या जलवायू भेद्यता सुचकांक जिसको हम लोग क्या बोलेंगे CBI इंग्लिस में सही रहता है नाम Climate Vulnerability Index CBI जो है भिक तयार किया है Option है निती आयोग परियावरण और वनमंत्रा ले World Wild Fund for Nature या उर्जा परियावरण और जल परिशाद जिसको हम लोग क्या बोलेंगे Council on Energy Environment and Water इन्होंने अपनी तरह का पहला जिला इस तरी जिलवायू भेद्यता मुलकांकन या CBI जो है इसको तयार किया है भारत के 640 जीलों क विस्लेशन किया है ताकि अत्यधिक सम्वेदन सिल्था का आकलन किया जा सके चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्या हमारे परस प्रशन है हाली में एक शब्द देखा जा रहा था न्यूस्पेपर में Innovation for You यह किस से जुड़ा हुआ है Option है परियावरण की सुरक्षा के लिए पारंपरी ज्यान के आधार पर नवाचारों को पुरुस्कृत करने वाले UNFC की वार्शिक समिक्षा प्रक्रिया से विभिन छेत्रों में अटल इनोवेशन मिशन की स्टार्टपों की सफलता की कहानियों को साज़ा करने के लिए स्वच्छ भारत अभियान को सफल बनाने तरह देश में अपि प्रयासों को मानता देने के लिए इसके अतरीख चोटे पहमाने पर अन्तरिक्ष विज्ञान के विकास की प्रहचान देने और इस दो 형ma हूं पाकी चीजों के लिए इजिसको बोला गया सोलाव ये इसकी सिर्षक वाली रिपोर्ट किसके दौरा प्रतासित की गे थी ये बताएगा 2021 वरली दिसंबर कैस्पा से रिपोर्ट आई थी किसी देखी UNEP, FAO, EC या WWF FAO का फुल फॉर्म खाद्य और क्रिसी संगठन UNEP मतलब सयुक्त राष्ट परियावरन कारेकरम EUEC मतलब यूरोपी संग और इसके अलावा WWF World Wild Fund WWF लगा मत देना World Resilient Federation वो बदल गया है WWE हो गया है करेक्ट आंसर क्याएगा B FAO, सयुक्त राष्ट, खाद्य और क्रिसी संगठन ने ये रिपोर्ट जादी की थी आप इसको पढ़ सकते हैं अराम से चलिए, स्क्रीन सोट ले लिजेगा Next question के तरफ बढ़ते हैं, वीडियो जाता लंबा हो जाएगा दर्वाइस, next question क्याता है बन्यजू संरक्षण अधिनियम के जरिये भारत में खेती और रोपड के लिए निम्लिकित में से कौन से पौधो का निशिद किया गया है कौन सा निशिद किया गया बताईएगा, ओके, किलर वीड, ड्रैगन प्लाट, बैला डोना बन्यजू संरक्षण अधिनियम के जरिये भारत में खेती और रोपड से निम्लिकित पौधों में से कौन सा निशिद किया गया है मतलब कौन सा आपको बताना है खेती नहीं कर सकते और इसको आप नहीं रोप सकते किलर बीड, ड्रैगन प्लांट, बैला डोना या लेडी स्लीपर और्किड्स, सही आउसर क्या आएगा लेडी स्लीपर और्किड्स, इसको जो है अब नहीं कर सकते खेती और रोपड चलिए, नेश्ट प्रेशन में आईए किस एक्ट के तहट या किस कानून के तहट वन्ये जीव रिजर्व, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बायो स्फियर रिजर्व, इसको बनाने का प्रावधान है आपके पास ओप्शन है, वाइल्ड लाइप प्रोटेक्शन एक्ट 1972, बायोलोजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 2002, एन्वारोमेक्ट एक्ट 2006 या इनमें से कोई नहीं, मतला वन्ये जीव सनरक्षन अधिनियम 1972, इसके अलावा जय विवित्ता सनरक्षन अधिनियम 2002, पर्यावरान अधिनियम 2006, बताए किसमें है यह वाला, बायो स्फियर रिजर्व बनाने का तरेक्ट आंसर क्या येगा, इनमें से कोई नहीं, बायो स्फियर रिजर्व जो है न, एक बड़ चेक करिएगा, यूनेसको, यूनेसको के द्वारा जो है इनको बनाता है, यूनेसको होगा, इसके द्वारा जटा है, अंतराष्टी नेट्रोजन को ठीक कर सकता है, कौन सा कथन सत्य है, केवल एक, केवल दो, एक और दो या इनमें से कोई नहीं, करेक्ट आंसर क्यागा, इनमें से कोई नहीं, दोनों स्टेट्मेंट्स जो है, गलत है, बढ़ते हैं, नेक्स्ट कोस्चिन के तरफ, आपको बताना है, कथनों को एक है, वोके, इस टॉक होम कनवर्सेशन के द्वारा, गंदा धेर के बारे में बताया जा रहा है, कि कारवनिक प्रदोशक के रूप में सुची बद किया गया है, और इससे मानों और पर्टिकूल प्रभाव पढ़ता है, दूसरा है, एंडो सुलफन गेंदे धेरों में से एक है, कौन सा कथन सकते है, सही आंसर की आएगा, केवल पहला कथन सकते है, एंडो सुलफन को हम लोग नहीं लेते हैं, नेक्स्ट पढ़िये, कूनो पालपूर वन्यजी अभ्धिहरण, आज का सबसे आसान कुस्चन है, कूनो पालपूर वन्यजी अभ्धिहरण किस प्रदूशन करता है, इसके बारे मिर्दा हो, यह तीनों करता है, DDT होता है, क्या है, एक प्रकार का कीट ना सक है, जिसका फूल फॉर्म क्यों होता है, अगर देखेंगे, तो खेटी में यूज करते थे, इसको 1972 से बंद करने की कोशिस की गई है, चलिए, नेक्स्ट बढ़िएगा, उत्तर प्रदेस में विज्ञान और प्रोध्योगी की परिशत का गठन कप किया गया, 1975, 85, 95 या 2005, करेक्ट आंसर अगर हम लोग बात कर लेते सीधा-सीधा, 1975 आपको देखने को मिलेगा, जिसमें ये कठित किया गया, नेक्स्ट प्रशने के तरफ बढ़ते हैं, प्रशने क्या है, ग्रीन हाउस गैस गंदे पानी से बनती है, उसका चेन करिए, इन में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है, जो गंदे पानी में बनती है, मे पहराई में, गंदे पानी में, जो जुगाली करने वाले जीऊं है, जैसे गाय हो गया, भैस हो गया, इनकी आतों में बनती मिथेन गैस, ओके, चलिए, नेक्स्ट कोस्टन में आईएगा, निम्रेकित पर ध्यान दीजिए, LPG, CNG और शेल गैस, बताइए, मिथेन गैस किसक में मिलेगी, अब कुछ है, LPG बात कर लेजिए, liquid petroleum gas, CNG बात कर लेजिए, compressed natural gas, या फिर शाले gas, सब में आपको methane जो है, एक मुख्या औरविक के द्रौक पर देखने को मिलेगी, तो इतने थे, आज के question, अभी वीडियो को over करते हैं, बाकि टेस्टरिस चल रहे हैं, आप ट एडियो फूल जाएगा, इसके अलाब मेत्रिस निंग का course भी है, आप ले सकते हैं, तो इतना थाज के उडियो के लिए धन्यवाद जहेंगे,